Hello students, welcome to GYANM. कैसे हैं आप सब? आज हमने करना है यूजीसी के मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस। जैसे ही हम आगे भी लेकर आए हैं तो इस बार भी वही लेकर आए हैं कि देखते हैं कैसे कैसे क्वेश्चन पेपर में आ सकते हैं। हाँ जी, 2020 का यूजीसी के एग्ज़ाम में रीजनिंग में कैसे कैसे क्वेश्चंस आएँगे, तो बढ़ते हैं उनके साथ। हाँ जी, फर्स्ट क्वेश्चन है मेरा ये, मुझे बताना है कि इस फिगर में क्या आएगा। मुझे यहाँ पर ये मिसिंग फिगर बतानी है, तो ये मिसिंग फिगर में क्या आएगा ये बताना है। अब यहाँ पे देखें क्या हो रहा है, पाँच पचास इकतीस और इससे बन रहा है नौ। अब मुझे ये सोचना पड़ेगा कि ये कैसे बना। अब यहाँ पे देखिए क्या हो रहा है, पाँच प्लस ज़ीरो पाँच, तीन प्लस एक चार, तो पाँच प्लस चार कितना आ गया नौ। ऐसे ही यहाँ देखा चार प्लस दो छः, दो प्लस एक तीन, तो छः प्लस तीन कितना हो गया नौ, चार प्लस तीन सात, एक प्लस एक दो, तो सात प्लस दो कितना हो गया नौ। तो मेरा आंसर आ जाएगा नौ। और कुछ बच्चे सोचते हैं यहाँ भी नौ है, यहाँ भी नौ है, तो यहाँ पर भी नौ लगा दें, तो ऐसा नहीं है। इसमें एक लॉजिक लग रहा है, पाँच प्लस जीरो पाँच, तीन प्लस एक चार, इनको ऐड किया छः, इनको ऐड किया तीन, तो इन दोनों को ऐड करके नौ आ रहा है। चलें अगला क्वेश्चन है अपना कोडिंग डीकोडिंग का। मुझे देखना है कि ये हंड्रेड का कोड कैसे बना। तो हंड्रेड का कोड ये कैसे बना ये सोचना है सबसे पहले, फिर ऐसा ही मुझे अगला बनाना है। ठीक है, अब इसमें मैंने देखा कि जो हंड्रेड का कोड है वो क्या है, ऑपोजिट लेटर, हाई स्कूल, उफ, man, don't worry, Indian railways, even don't worry. मैंने आप सबको ऑपोजिट लेटर्स याद करवाए हुए हैं। ऑपोजिट लेटर्स कौन होते हैं, जिनका सम कितना आता है ट्वेंटी सेवन। अगर ये आठ है तो ये उन्नीस, उन्नीस प्लस आठ सताइस, इक्कीस और छः सताइस, चौदह और तेरह सताइस, ठीक है, चार और तेईस सताइस, तो ये इनका सम कितना आएगा सताइस। ठीक है, तो मुझे इसका भी सम कितना बनाना है ट्वेंटी सेवन। अब टी का ऑपोजिट क्या आ जाएगा G, G T road, high school, O का ओ एल एक्स, तो जी एस एल, तो जी एस एल अपने तीन ऑप्शन है। तो आगे बढ़ते हैं, यू का एफ, एस का एच, ए का जेड, एन का एम, डी का डब्ल्यू। तो मेरा आंसर आ गया G S L F H, तो ये कट गया G S L F H Z M W, तो मेरा आंसर आ जाएगा बी ऑप्शन। तो मेरा आंसर है बी ऑप्शन।
चले अगला क्वेश्चन भी कोडिंग डिकोडिंग का है। क्वेश्चन है एक्टिव का कोड है A V I T C E, मुझे डॉक्टर का कोड बताना है। अब एक्टिव का कोड ये दिया हुआ है, डॉक्टर का कोड बताना है। अब एक्टिव में देखिए ऊपर वाले और नीचे वाले अल्फ़ाबेट्स बिल्कुल सेम हैं, तो अब मैंने देखा कि पहला सेम, आगे देखते हैं लास्ट भी सेम। अब जो बाकी हैं वो देखते हैं, वी आई को बना दिया यहाँ पर, आई वी को बनाया वी आई, सी टी को बनाया यहाँ पे टी सी। अब यहाँ पर भी देखते हैं डी इधर आर इधर। अब लास्ट के टी ओ यहाँ क्या कर देगा, आई वी को क्या V I, O T, O C को क्या किया था सी ओ, तो मेरा आंसर आ जाएगा डॉट कौर, वो ऑप्शन है डी। क्लियर? तो चलिए आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चंस देखते हैं। हाँ जी, अगला क्वेश्चन भी है मेरा कोडिंग डिकोडिंग का। बेंगलोर का कोड है ये, कैलकटा का कोड बताना है। अब यहाँ पर देखिए बेंगलोर और नीचे वाले अल्फ़ाबेट्स बिल्कुल अलग हैं, सेम अल्फ़ाबेट्स नहीं है, तो मैंने पोजीशन वैल्यूज डालनी है। अब यहाँ पे देखा क्या हो रहा है, प्लस वन, दो से तीन क्या हो रहा है प्लस वन, ए से जेड क्या हो रहा है माइनस वन, ए से जेड क्या हो रहा है minus one, plus one minus one, plus one minus one, plus one minus one, plus one. इसमें क्या हो रहा है, एक बढ़ रहा है एक कम हो रहा है, एक बढ़ रहा है एक कम हो रहा है, एक बढ़ रहा है एक कम हो रहा है, एक बढ़ रहा है एक कम हो रहा है, एक बढ़ रहा है। अब ऐसे ही मुझे यहाँ बनाना है, तो चलिए पोजीशन वैल्यूज डालते हैं। इसी हाँ जी, माइनस वन किया बी, सॉरी क्या करना है प्लस वन डी, फिर माइनस वन किया जेड, फिर प्लस वन किया तेरह, फिर माइनस वन किया बी, फिर प्लस वन किया वी, फिर माइनस वन किया, फिर प्लस वन किया, फिर माइनस वन। दोबारा देखें, plus one minus one plus one minus one plus one minus one plus one minus one, तो क्या आ जाएगा जेड। तो D Z M B V S U Z, B V S U Z, तो आंसर आ जाएगा डी ऑप्शन।
हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है कंप्लीट द सीरीज। मुझे बताना है कि यहाँ पर क्या आना है। अब ध्यान से देखिए, ये कुछ स्क्वायर के पास है। वन का स्क्वायर माइनस वन, वन का square one minus one zero, two का स्क्वायर माइनस वन, टू का square four minus one three, तीन का स्क्वायर माइनस वन, नौ में से एक गया आठ, चार का स्क्वायर माइनस वन, पाँच का स्क्वायर माइनस वन, छः का स्क्वायर माइनस वन, सात का स्क्वायर माइनस वन, तो यहाँ आ जाएगा आठ का स्क्वायर माइनस वन, तो सिक्सटी फोर में से एक गए सिक्सटी थ्री, नौ का स्क्वायर माइनस वन एटी, तो बिल्कुल सही जवाब। तो मेरा आंसर आ जाएगा सिक्सटी थ्री, एट का स्क्वायर माइनस वन। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। रोमांस कौन करता है? लवर्स। बेलिजरेंस कौन करता है? अब बेलिजरेंस का मतलब होता है दुश्मनी। दुश्मनी कौन निभाता है? एनिमीज। तो आंसर आ गया एनिमीज। हाँ जी, इंसर्ट द मिसिंग फिगर। मुझे बताना है कि आगे क्या आएगा। अब 563 से 647, मैंने डिफरेंस देखा 84 बढ़ा। 647 से 477 9, मैंने डिफरेंस देखा माइनस हुआ। 479 से 815 प्लस 336। अब क्या करना है? माइनस, ये प्लस हो रहा है, ये माइनस, ये प्लस हो रहा है, ये माइनस। अब कितना माइनस करना है? ये 84 टू ज़ा, इसका भी टू ज़ा, इसका भी टू ज़ा, तो 672। तो मेरा आंसर आ गया 143। एक बार प्लस फिर माइनस, फिर प्लस फिर माइनस, डबल हो रहा है 84 का डबल, फिर इसका डबल, फिर इसका डबल, तो 143 आंसर आ जाएगा। चलें अगला है 95 से ये। अब 95 से ये कैसे बना? प्लस हुआ 20.5। अब यहाँ से देखना है, ये भी प्लस हो रहा है। अब देखिए कंफ्यूजन होती है कि माइनस कैसे करना है। तो जब मैंने आपको माइनस करना है तो पॉइंट के नीचे पॉइंट लगाएँ, ठीक है। इसके नीचे पॉइंट नहीं है तो पॉइंट लगा के जीरो किया। अब ये आ गया सात, दस में से पाँच गए पाँच, ये दो, बाईस पॉइंट पाँच। अगले में कितना हो जाएगा? चौबीस पॉइंट पाँच। तो वन थर्टी एट में मुझे क्या ऐड करना है? चौबीस पॉइंट पाँच, आठ और चार बारह, छः, एक सौ बासठ पॉइंट पाँच। तो आंसर आ गया ए। ठीक है, तो सबसे पहले मुझे डिफरेंस देखना है। डिफरेंस में मैंने देखा बीस पॉइंट पाँच, फिर बाईस पॉइंट पाँच, फिर चौबीस पॉइंट पाँच। तो चौबीस पॉइंट पाँच ऐड कर दिया तो one sixty two point five.
अगला क्वेश्चन है, इसको कंप्लीट करें। तो चलिए फटाफट हम लिखते हैं सीरीज। हाँ जी, अब इसमें क्या किया, तीन तीन का पेयर बना लिया। तो मैंने ये तीन तीन का पेयर बना लिया। दो से चार, दो बड़ा, फिर बड़ा एक, यहाँ दो बड़ा, अब कितना बढ़ेगा एक, फिर दो बड़ा, अब कितना बढ़ेगा एक। तो मेरा आंसर आ गया I am. ठीक है, तो सबसे पहले मैंने क्या किया, नंबर अल्फाबेट्स को नंबर दे दिए, पोजीशन वैल्यूज। फिर मैंने देखा इसमें तीन तीन का पेयर बन रहा है। अब तीन तीन के पेयर में यहाँ बड़ा दो, यहाँ एक, फिर दो, फिर एक, फिर दो, फिर एक। तो मेरा आंसर आ गया I am. हाँ जी, अगले दो क्वेश्चंस हैं सिलोजिज्म के। सिलोजिज्म में क्या करते थे, स्टेटमेंट्स को ड्रॉ और फिर बताते थे कंक्लूजन ट्रू है कि फॉल्स। तो चलिए बनाते हैं all computers are printers, all printers are staplers, all staplers are scanners. हाँ जी, ये बन गया। अब पहला है ऑल प्रिंटर्स आर स्कैनर्स, तो ऑल प्रिंटर्स आर स्कैनर्स, जब ये सारा इसके अंदर है तो ये सारा भी इसी के अंदर है। सम स्टेपलर्स आर कंप्यूटर्स, यहाँ से सम, हाँ जी ऑल का मैंने बताया था, यहाँ से सम क्या होता है, ट्रू। जब मुझे पता है ये सारे इसके अंदर हैं और स्टेपलर्स के अंदर ये है, तो आंसर आ जाएगा both one and two. All jeeps are cars, तो all jeeps are cars, all cars are buses, some buses are trucks. तो ये बन गया मेरा वेन डायग्राम। कंक्लूजन है सम जीप्स आर ट्रक्स, तो सम जीप्स आर ट्रक्स बिल्कुल गलत। ऑल जीप्स आर बसेस, क्या सारी जीप्स बसेस हैं? हाँ जी हैं। सारी जीप्स कार्स हैं, सारी जीप्स बसेस हैं, तो ऑल जीप्स आर बसेस। तो आंसर आ जाएगा ओनली सेकेंड, तो यानी कि बी ऑप्शन। चलें अगला क्वेश्चन है, चार वर्ड्स गिवन हैं, चार में से तीन एक जैसे हैं, एक अलग है, तो जो अलग है वो बताना है। ठीक है, तो चार में से तीन एक जैसे हैं, एक अलग है। एंजाइटी, वरी, इनहिबिशन, क्यूरोसिटी। अब ये सारे हैं घबराहट चिंता के। क्यूरोसिटी होता है उत्सुकता, ठीक है, तो उत्सुकता, तो क्यूरोसिटी आ जाएगा अपना ऑड वन आउट। ये सब घबराहट चिंता के हैं, क्यूरोसिटी क्या है, उत्सुकता।
हाँ जी, नेक्स्ट है चार एक जैसे हैं, एक अलग है, तो जो अलग है वो बताना है। अब ये देखिए ये सारे एक दूसरे के ऑपोजिट है, एक को छोड़ के। लाइफ, डेथ ऑपोजिट, पॉइजन होता है जहर, नेक्टर होता है स्वीट, स्वीट जो आपका वो निकलता है मधुमक्खियों का छत्ते में से शहद, तो पॉइजन जहर और ये शहद, तो ऑपोजिट। थैंकफुल, थैंकलेस, ये भी ऑपोजिट। क्लोथ, रैग, ये ऑपोजिट नहीं है, तो आंसर आ जाएगा सी ऑप्शन। हाँ जी, इसमें से भी मुझे बताना है ऑड वन आउट। चार दिए हुए हैं, तीन बिल्कुल एक जैसे हैं, एक अलग है। अब इसमें देखिए जो मून है वो क्या है, सैटेलाइट। मून क्या है, सैटेलाइट। बाकी सब क्या है, प्लैनेट्स। तो earth planet, Saturn planet, moon, Mars planet. तो मून क्या है, सैटेलाइट। तो ऑड वन आउट क्या हो गया, सी। हाँ जी, इसमें भी चार एक जैसे हैं, एक अलग है, तो फटाफट पोजीशन वैल्यूज डालते हैं। जब कोई मीनिंगफुल वर्ड नहीं है तो आपका काम क्या करेगा, पोजीशन वैल्यूज। प्लस तीन माइनस छः, प्लस तीन माइनस छः, प्लस तीन माइनस चार, तो ऑड वन आउट क्या हो गया, आर यू क्यू. अगर मैं यहाँ देखूँ चार सात एक प्लस तीन माइनस छः, तो ऑड वन आउट कौन सा हो गया, आर यू क्यू. अगले क्वेश्चन में मुझे इसको कैसे लगाना है, कुछ सीक्वेंस में। अब देखिए सबसे पहले फीटस होता है, ठीक है, फिर क्या होता है, फीटस से बनता है बेबी, तो वन थ्री, तो अपने पास एक ऑप्शन है ये वाली, तो चेक करते हैं, फीटस, बेबी, फिर चाइल्ड बनेगा, फिर एडल्ट, फिर यूथ, ठीक है, सॉरी चाइल्ड से यूथ बनेगा, फिर एडल्ट। यूथ होता है यंगस्टर, ठीक है, सिक्सटीन सेवनटीन एटीन एजेस जो होती हैं। एडल्ट जब वो कमाने लग जाता है, तो आंसर आ जाएगा बी ऑप्शन। फीटस होता है बिल्कुल छोटा सा बच्चा जो पेट में होता है अभी, फिर उसके बाद बेबी। हाँ जी, अब नेक्स्ट है कंप्लीट द सीरीज, मुझे इसको कंप्लीट करना है। अब मैंने इसको पहले तीन में कंप्लीट करने की कोशिश की, जब मैंने इसको तीन में कंप्लीट करी कोई लॉजिक नहीं बन रहा, इसका बन रहा है जी एफ ई, पर आगे नहीं बन रहा, आई आई जी कर देते हैं, फिर इसके आगे नहीं पता, तो चलें इसको फिर चार में डिवाइड करके देखते हैं।
हाँ जी, इसको मैंने चार में किया तो जी एफ ई से स्टार्ट होता हुआ ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, तो चार में भी नहीं हो रहा। अब पाँच में करके देखते हैं, एक दो तीन चार पाँच। हाँ जी, पाँच में हो जाएगा। देखिए जी एफ से स्टार्ट हो रहा है, G F, G F E I I, G F E I I, G F E I I, G F E I I. पाँच में जब मैंने इसको डिवाइड किया ये सारे इक्वल में डिवाइड हो गए। यहाँ क्या आया, I F G I E, I F G I E, I F G I E, तो आंसर आ गया सी ऑप्शन। तो चलिए बढ़ते हैं अगले ब्लड रिलेशनशिप के क्वेश्चन पे। अब ब्लड रिलेशनशिप के क्वेश्चंस मैंने आपको बताए थे, हम ट्री बना के भी कर सकते हैं और एज्यूम करके भी कर सकते हैं। तो चलिए आज हम करते हैं क्वेश्चन को एज्यूम करके। Pointing to a woman in a photograph, man says. तो मैन कौन है? स्पीकर। तो स्पीकर ने कहा, स्पीकर से स्टार्ट किया, पीछे से पढ़ते हैं। My only son, man का इकलौता बेटा, इकलौते बेटे की सास। अब इकलौते बेटे की सास इनकी क्या लगी स्पीकर की? समधन या कुड़मनी। पंजाबी में बोलते हैं कुड़मनी, हिंदी में बोलते हैं समधन। समधन की ओनली डॉटर, समधन की ओनली डॉटर जो आपके घर आ गई तो वो आपकी क्या लगी? डॉटर इन लॉ। ठीक है, तो आंसर आ जाएगा डॉटर इन लॉ। दोबारा देखें, स्पीकर बोल रहा है मैन, और स्पीकर कौन है? मैन। पीछे से पढ़ा मेरा इकलौता बेटा, तो मैन का इकलौता बेटा, तो मैन का इकलौता बेटा मतलब उसका बेटा, उसके बेटे की सास, उसके बेटे की सास उसकी समधन या कुड़मनी, कुड़मनी की डॉटर इकलौती बेटी जो आपके घर आ गई तो वो आपकी क्या हुई? डॉटर इन लॉ। हाँ जी, अगला question, pointing to a girl Mohan said. हाँ जी, ये भी हमने उससे किया स्टार्ट। मोहन कौन है? स्पीकर, तो स्पीकर से स्टार्ट किया, स्पीकर से पढ़ा, पीछे से पढ़ा। My grandfather's only daughter in law. Speaker कह रहा है मेरे दादाजी की इकलौती बहू। अब उसके दादाजी की इकलौती बहू उसकी क्या हो गई? मदर। मदर की डॉटर, तो मदर की बेटी उसकी क्या हो गई? बहन। अब क्वेश्चन में पूछ रहा है मोहन उस गर्ल का क्या लगा, तो मोहन उस गर्ल का क्या लगा? ब्रदर। तो मेरा आंसर आ गया ब्रदर। दोबारा देखें, मोहन स्पीकर, स्पीकर से स्टार्ट किया, my grandfather's only daughter in law, मेरे दादाजी की इकलौती बहू, तो मेरे दादाजी की इकलौती बहू मतलब उसकी मदर, मदर की बेटी, मदर की बेटी मतलब उसकी बहन, तो मोहन उस गर्ल का क्या लगा? ब्रदर। तो आंसर आ गया ब्रदर।
चलें अगला क्वेश्चन हम बना के ही करना पड़ेगा, एज्यूम करके नहीं कर सकते, क्योंकि एज्यूम करके क्वेश्चंस कौन से होंगे, पॉइंटिंग टू वाले। अब यहाँ पर कहीं पे पॉइंटिंग टू नहीं है, तो अगला क्वेश्चन बनाते हैं। इफ बीज मदर, अगर बी की मम्मी कौन है, एज मदर डॉटर, अगर बी की मम्मी कौन है, ए की मम्मी की डॉटर, ए की मम्मी की डॉटर, बी की मम्मी कौन है, ए की मम्मी की डॉटर, तो बताएँ ए बी का क्या लगा। अब देखिए मेरे पास ए और बी का तो जेंडर ही नहीं है। अगर मुझसे पूछा जाता है बी ए का क्या लगा तो भी डेटा इनएडिक्वेट, ए बी का क्या लगा तो भी डेटा इनएडिक्वेट। अब ए बी की मासी भी लग सकता है या मामा भी लग सकता है, अंकल भी या आंट भी, तो ए का जेंडर ही नहीं दिया, तो आंसर आ जाएगा डेटा इनएडिक्वेट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है course of action. Course of action में क्या होता है, प्रॉब्लम का सोल्यूशन। तो मुझे प्रॉब्लम का सोल्यूशन बताना है। अब मेरे पास क्वेश्चन है इंडियन इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट इंडस्ट्री ने venturing into the West European market faces tough competition from the Japanese. Indian electronic component industry ने जिन्होंने इसमें वेंचर किया उन्होंने टफ कंपटीशन फेस किया जापानीज से, तो इसका प्रॉब्लम का सोल्यूशन क्या होगा? इंडिया को नई मार्केट्स ढूंढ लेनी चाहिए अपने प्रोडक्ट्स के लिए, बिल्कुल नहीं। इंडिया को क्वालिटी बढ़ानी चाहिए ताकि वो compete कर सकें, बिल्कुल सही। ठीक है, अब जैसे कि मेरे पास बच्चे हैं कि पेपर बहुत मुश्किल आ रहा है या कंपटीशन बहुत है, तो मैं क्या बोलूं कि तुम यूजीसी का पेपर छोड़ दो, इसकी तैयारी मत करो? नहीं, मैं उनको क्या बोलूँगी, अपने आप को इस कैपेबल बनाओ कि आप कंपटीशन को फेस कर सकें। तो आंसर आएगा सेकंड, आपने भागना नहीं है प्रॉब्लम से, प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। तो क्या आंसर आ जाएगा, सेकंड। अगला है नाइट क्लब में हॉरिबल सीन्स देखने को मिले जब कुछ लोगों ने अटैक कर दिया और बार को लॉक कर दिया। ठीक है, अब इसका course of action, night club में हॉरिबल सीन्स देखने को मिले जब कुछ लोगों ने अटैक कर दिया और बार को लॉक कर दिया। Course of action, till further action is taken the club should be closed. वो कह रहा है जब तक फर्दर एक्शन नहीं लिया जा रहा क्लब को क्लोज कर दें। The club should not be closed but the bar should be closed. अब इसमें ये दोनों नहीं है। अब देखिए जो नाइट क्लब होता है इसके लिए पहले हमें क्या लेना पड़ता है, लाइसेंस। तो इसके लिए पहले लाइसेंस लेना पड़ता है, फिर ये चलते हैं, और बाउंसर्स इनको संभालते हैं, पुलिस भी इन्वॉल्व नहीं होती। अगर कोई पैसा नहीं दे रहा या रिकवर करना है तो बाउंसर्स अपने आप रिकवर करते हैं और अपने आप मारपीट को हैंडल करते हैं। अब इन मारपीट की वजह से ये बिजनेस बंद नहीं हो जाता।
तो दोनों नहीं है। अब जैसे मैं बोलूं कि पीजीआई है, 16 है, 32 का हॉस्पिटल है, क्या यहाँ पर अगर कोई मर गया तो क्या ये हॉस्पिटल बंद हो जाएंगे शोक मनाने के लिए? बिल्कुल नहीं। तो इनका ये रोज़ का काम है, ये तो रोज़ का काम है, यहाँ पे हाथापाई होती रहती है, तो बाउंसर्स अपने आप संभालते हैं। तो आंसर आ जाएगा नाइदर वन नाइदर टू। हाँ जी, अगला क्वेश्चन है अपना रैंकिंग का। In a row of girls, Kamla है टेंथ फ्रॉम लेफ्ट, तो मैंने डायग्राम बनाना है। कमला बनाई टेंथ लेफ्ट, विमला बनाई twelfth from right. When they exchange their places, जब इन्होंने अपनी प्लेसेस बदल ली तो ये आ गई विमला और ये आ गई कमला। कमला बन गई सिक्सटीन्थ फ्रॉम लेफ्ट। अब विमला की राइट हैंड साइड से पोजीशन बताएं, ठीक है। अब मैंने आपको बताया था ये विमला की पोजीशन है, विमला जहां बैठी है ये भी विमला की ही है। बैठ कौन गया आके? कमला है, तो विमला की ही सीट, बैठा कौन आके? कमला। एक ही सीट की दो पोजीशन वैल्यूज, तो दोनों को ऐड माइनस वन, तो ये आ गया अट्ठाईस minus one, twenty seven students हैं ऑल। टोटल स्टूडेंट्स कितने हैं? Twenty seven. अब मुझे यहाँ से राइट साइड से रैंक निकालना है, ठीक है। जब मेरे को पता है कि टोटल ट्वेंटी सेवन है, यहाँ पे भी सम कितना आएगा? Twenty seven. Nine plus x equals to twenty seven, तो एक्स आ जाएगा एटीन। तो विमला की राइट हैंड साइड से पोजीशन कितनी आ जाएगी? एटीन, क्योंकि इन दोनों को जब हम ऐड करेंगे माइनस वन करेंगे तो सताईस ही आना चाहिए। जब मैंने आपको रैंकिंग पढ़ाया था तो मैंने आप सबको ये चीज़ें बताई थी, तो ध्यान से अगर आपने समझी होगी तो आपको क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। चलिए अगला है N ranks fifth in the class, S is eighth from the last. ये कहाँ से है? स्टार्टिंग से, ये एंड से। अगर टी सिक्स्थ है आफ्टर एन, अगर टी कहाँ पे है? सिक्स्थ आफ्टर एन, मतलब इलेवेंथ फ्रॉम स्टार्ट, छवें नंबर पे है एन के बाद, छः सात आठ नौ दस ग्यारहवें नंबर पे, मतलब छेवां बच्चा है। और आगे उसने बोल दिया कि जो एन टी है वो बिल्कुल मिडल में है इन दोनों के, तो बताएं टोटल स्टूडेंट्स कितने हैं क्लास में। अब मुझे पता है यहाँ पर है पाँच, तो यहाँ पर भी पाँच, और ये बिल्कुल मिडल में है, तो ये कौन सा हो गया? छेवां। तो पाँच और पाँच दस, ये हो गया ग्यारह। तो एन और एस के बीच में कितने बच्चे आ गए? टोटल ग्यारह। पांच इधर हो गए, पांच इधर हो गए, क्योंकि ये बिल्कुल बीच में है, तो ये हो गया अपना ग्यारहवां बच्चा। तो टोटल स्टूडेंट्स बताने हैं, तो टोटल स्टूडेंट्स निकालने के लिए लेफ्ट प्लस बीच प्लस राइट, इन सबको ऐड कर दिया, तो टोटल बच्चे कितने आ गए? चौबीस।
आपको टोटल स्टूडेंट्स निकालने बताए थे, स्टार्टिंग और लास्ट प्लस बीच के बच्चे तीनों को ऐड कर दे तो टोटल स्टूडेंट्स आ जाएंगे। तो मैंने स्टार्टिंग का, एंड का प्लस बीच के बच्चे तीनों को ऐड कर दिया, मेरे पास टोटल स्टूडेंट्स कितने आ गए, 24। चलें अगले दो क्वेश्चन हैं अपने एजम्पशंस के और फिर अपनी मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस खत्म आज के। चलिए अगला है एजम्पशंस। एजम्पशंस में क्या था, हिडन ट्रुथ, छुपी हुई बात बतानी है हमें। वो कह रहा है एक सॉकेट यूज करें एक अप्लायंस के लिए, switch off appliances after use and remove the plug from the socket. एक सॉकेट यूज करें अप्लायंसेस के लिए और अप्लायंस को बंद कर दें जब आप सॉकेट को यूज नहीं कर रहे। ये नोटिस इंशूड किया गया है सीताराम फायर सर्विस के थ्रू से। अब इससे क्या एज्यूम हो रहा है, क्या पता चल रहा है? Most of the people are not aware of the safety tips. बिल्कुल सही। आपने देखा होगा Facebook पे और हर एक चीज़ पे कोई भी बीमारी आती है उसके ट्रिक्स आने शुरू हो जाते हैं। जैसे पीछे स्वाइन फ्लू आया था तो स्वाइन फ्लू क्या आ गया था, ये करें वो करें। अब जैसे कोरोना आ गया तो कोरोना के लिए भी कह रहे हैं पानी पिएं, गर्म पानी पिएं, डिहाइड्रेटेड रहें, ऐसा कुछ है ना। तो लोगों को अवेयर करते रहते हैं कि लोगों अवेयर नहीं है। People need to know about safety tips, उनको जानना ज़रूरी है। People may abide by the notice and may not use one socket more than one appliance. तो आंसर आ गया तीनों। ठीक है, जब उसने ये निकाली तो उसने क्या सोच के निकाली कि लोग मेरी बात मानेंगे और नहीं करेंगे। तो all 1 2 and 3। Last question, Indian Railways ने किराया बढ़ा दिया राजधानी और शताब्दी का ताकि सर्विस टैक्स का बर्डन क्या हो जाए, उन पे कम हो जाए। ठीक है, अब उसने ये क्या सोच के किया, जो रिवीजन है उसकी वजह से सर्विस टैक्स का बर्डन कम हो जाएगा, बिल्कुल सही। जो अपवर्ड रिवीजन है उसकी वजह से रेलवे पैसेंजर्स पे इफेक्ट नहीं पड़ेगा। अब देखिए जब राजधानी और शताब्दी का नाम बन चुका है, अगर ये 50-100 रुपया किराया बढ़ा भी देगा, क्या लोग इस पे नहीं जाएंगे? जाएंगे। ठीक है, तो वही कह रहा है कि जो अपवर्ड रिवीजन है मे not effect, effect नहीं करेगा, तो बिल्कुल सही कह रहा है। The move will give impetus to the flow of air passengers. वो कह रहा है अब लोग बाय एयर जाना शुरू कर देंगे, तो ऐसा नहीं है। ठीक है, क्योंकि 50-100 रुपया राजधानी शताब्दी बढ़ा भी देगा तो लोग बाय एयर जाना नहीं शुरू करेंगे, क्योंकि जो रेलवेज है वो सबसे चीपेस्ट सोर्स है। तो आंसर आ जाएगा बोथ 1 एंड 2। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट वीडियो में और ऐसे ही क्वेश्चंस लेकर आएंगे। जुड़े रहें, बने रहें। GYANM आपके साथ हर जगह खड़ा है आपकी ड्रीम्स को पूरा करने के लिए, तो GYANM के साथ जुड़े रहें। Thank you.